हाय गाइस, आज हम लोग बात करेंगे लाला laravel Herd की। तो अभी क्यों बात करें laravel Herd की, जो कि एक नया प्रोडक्ट है Laravel का, because इसका यूज़ किया जाता है PHP environment को सेटअप करने के लिए, Laravel के प्रोजेक्ट को क्रिएट करने के लिए और Laravel के प्रोजेक्ट को रन करने के लिए। इसीलिए हम लोग अभी देख रहे हैं, इसको शुरू में ही देख रहे हैं। अभी आप मुझे कहेंगे कि और क्या क्या ऑप्शन है Laravel laravel Herd के द्वारा। Laravel Herd के अलावा ऑप्शन जो कि हम लोग नॉर्मली यूज़ करते हैं XAMPP। मैं गूगल में ज़रा इसको ओपन करता हूँ, पता नहीं ये बिंग में सर्च करके रखा होता है। मैं इसको XAMPP ये हम लोग यूज़ करते हैं, जिसमें लोग PHP मिल जाता है, अपाचे सर्वर मिल जाता है, पर्ल मिल जाता है, Mongo DB, Mongo DB माफ़ी चाहिए, Mongo DB नहीं, मरिया DB मिल जाता है। या फिर इसके अलावा हम लोग WAMP ये यूज़ करते हैं, मैम सर्वर यूज़ करते हैं, ये भी हम लोग यूज़ करते हैं। इसमें भी, इससे भी हमारा काम हो जाता है, इस चीज़ से भी हमारा काम हो जाता है। इसके अलावा और भी है, अगर आप लिनक्स में तो लैम्प यूज़ कर सकते हैं और मैक में तो मैम्प यूज़ कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं। उसी का कुछ तरीके कुछ बेसिक सा रिप्लेसमेंट आपको मिलता है, बट थोड़ा सा अच्छा फीचर इसमें मिल जाता है। और ये Laravel का प्रोडक्ट है तो Laravel project के लिए परफेक्ट है। इसको आप ओपन करते हैं, मान लिया मैंने इसमें क्लिक किया, इस लिंक में क्लिक करेंगे, Official Website है, इसमें क्लिक करेंगे, यहाँ पर बता दिया जाता है कि Laravel डेवलपमेंट परफेक्टेड। इसमें क्या है, one click PHP development environment ये क्रिएट करके आपको देगा। जीरो डिपेंडेंसी है, जीरो हेडेक है, मतलब दिमाग लगाने की आवश्यकता नहीं है, जीरो डिपेंडेंसी पर है। कुछ इस तरीके से इसका जो आइकन है वो दिखेगा आपको यहाँ पर। इसके अलावा अगर नीचे करते हैं आप तो मैं इसका प्राइसिंग आपको दिखाना चाहता हूँ। इसमें देखिए हर्ड बेसिक है, फिर हर्ड प्रो है, फिर हर्ड टीम्स है। हर्ड बेसिक फ्री है, प्रो के लिए आपको इतना पैसा देना पड़ेगा ईयरली, और टीम्स के लिए इतना पैसा देना पड़ेगा आपको। मे बी इसका सपोर्ट टीम से परचेज लाइसेंस यहाँ से क्लिक करके करना पड़ेगा। फिर हम लोग क्या करेंगे, हम लोग फ्री वर्जन को सिर्फ देखेंगे। इसमें क्या मिलेगा आपको, PHP मिलेगा, एनजिनएक्स मिलेगा, DNS मिलेगा और NodeJS भी मिलने वाला है। तो सिंपली यहाँ पर क्लिक कीजिए डाउनलोड फॉर विंडोज़, या फिर आप ऊपर में देख सकते हैं यहाँ पर भी एक डाउनलोड का बटन दिया गया है बड़ा सा, डाउनलोड फॉर विंडोज़। अगर मैक है तो आप मैक के लिए यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, यहाँ पर क्लिक करके फिर डाउनलोड फॉर मैक यहाँ पर दिखेगा, बस इसमें आपको क्लिक करना पड़ेगा। बट मेरा विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम इसलिए पहले मुझे ये डाउनलोड फॉर विंडोज़ दिखा रहा है। इसमें सिंपली क्लिक करना है और डाउनलोड का ऑप्शन डाउनलोड का ऑप्शन डायरेक्टली डाउनलोड होना शुरू हो जाता है। देखिए डाउनलोड होना शुरू हो गया, बट मैंने ऑलरेडी डाउनलोड करके रखा है, मगर फिर भी आप लोगों के लिए मैं इसको डाउनलोड कर रहा हूँ एक बार और। जब तक ये डाउनलोड होता है तब तक मैं क्या करता हूँ, मैं डॉक्यूमेंटेशन चेक आपको दिखाता हूँ। डायरेक्ट क्लिक करना है, ओपन न्यू टैब में क्लिक करते हैं और ये हमारा डॉक्यूमेंटेशन ओपन हो रहा है। What is Herd? Herd क्या है? Herd is a blazing fast native Laravel and PHP development environment for Windows. So ये Laravel native Laravel PHP development environment create करके वो देगा विंडोज़ में। ये प्रोवाइड करता है एवरीथिंग जो कि आपको चाहिए किसी एक Laravel project को डेवलप करने के लिए। इसमें आपको PHP, Nginx और NodeJS मिल जाता है। अगर प्रो वर्जन लेंगे तो आपको और भी चीज़ें मिल जाएगी, जैसे डेटाबेस, कैशे, ये सारी चीज़ें मिल जाती है। जैसे रेडिस मिल जाएगा, मोंगो, माइस्क्यूएल मिल जाएगा और भी डेटाबेसेस वगैरह कुछ कुछ मिल जाती है अगर प्रो में आप जाते हैं तो। बट प्रो हमें जाना नहीं है। इसमें आपको हर एक प्रोजेक्ट का एक URL मिलेगा होस्ट फाइल में एडिट करके, जिसका सिंटेक्स होगा कुछ इस तरीके से। आपका जो प्रोजेक्ट नाम होगा वह डॉट टेस्ट, जो आप यहाँ पर URL में लिखेंगे और आपका प्रोजेक्ट रन होगा। ओके, अब बात करते हैं इंस्टॉलेशन वाले टैब की। तो इंस्टॉलेशन में आते हैं, यहाँ पर ये कहता है कि क्या करना है, आपको डाउनलोड करना है। डाउनलोड हम लोग ऑलरेडी कर चुके हैं। आफ्टर डाउनलोडिंग आपको ये एडमिन प्रिविलेज के साथ आपको इसको रन करना है, जिससे कि इसमें एक एप्लीकेशन है, सर्विस है हर्ड हेल्पर। और ये हर्ड हेल्पर सर्विस क्या करता है, ये आपके होस्ट फाइल को एडिट करता है, यानी कि आपका जो सिस्टम 32 पर जो होस्ट फाइल होता है उसको एडिट करता है और आपके लिए एक डॉट टेस्ट डोमेन बनाता है हर एक प्रोजेक्ट का। उसके बाद आप php का वर्जन चेक कर पाएंगे, Laravel का वर्जन, कंपोजर का वर्जन, नोड नोड का वर्जन भी चेक कर पाएंगे। परफॉर्मेंस यहाँ पर दिया गया है कि अगर विंडोज़ डिफेंडर आपका है तो मे भी ये स्कैन करे, इसलिए आप इसको एक्सक्लूड कर सकते हैं, इसको एक्सक्लूड रूल, रूल में एक लगा सकते हैं। बट हमें ऐसा कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी बिकॉज उतना कुछ खास असर पड़ता है नहीं। और यहाँ पर मैं कुछ ज़्यादा डॉक्यूमेंटेशन डिटेल में जाना नहीं चाहता बिकॉज ज़्यादा कुछ खास है भी नहीं इसमें। सिंपली जो डाउनलोड किया उसको ओपन करते हैं। तो यहाँ पर हमने डाउनलोड करने के लिए लगाया था, डाउनलोड ऑलरेडी हो चुका है। इसको ओपन फाइल पे क्लिक करते हैं और देखिए डाउनलोड हो चुका है। मैंने एक बार पहले भी डाउनलोड किया था लेकिन वो पुराना वर्जन हो चुका है, 1.6 था, अभी 1.7 आ चुका है। तो मैं पुराने वाले को इसको कर देता हूँ डिलीट। और अभी जो हमने किया इसमें राइट क्लिक करना है, रन एज एडमिनिस्ट्रेटर इसमें क्लिक करना है, येस मिले तो येस में क्लिक करना है। देन इंस्टॉलेशन आपका स्टार्ट हो जाता है। इसको करते हैं नीचे, इसको भी कर देता हूँ नीचे अभी के लिए और सिंपली इसको इंस्टॉल होने देता है। थोड़ा सा टाइम लग सकता है इसमें इंस्टॉल होने में, आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। सो ये लगभग कंप्लीट होने को है बिकॉज यहाँ पर आइकन वगैरह डेस्कटॉप में आ चुका है और थोड़ा सा ये लास्ट लास्ट में जोर लगाएगा और फिर ये कंप्लीट हो जाएगा, हमें मिल जाएगा कंप्लीट होकर। देखिए कंप्लीट हो जाएगा। इसमें फिनिश में क्लिक करना है। फिनिश में क्लिक करने के बाद इसको ओपन करते हैं। यहाँ पर देखिएगा ये ओपन ऑटोमेटिकली नहीं हो रहा है, तो हमें राइट क्लिक करना पड़ेगा इसमें और फिर ओपन में क्लिक कीजिए। देन इस तरीके से अलावा में क्लिक करना है और यहाँ पर आपको ये कहेगा get started, simply get start में क्लिक करना है और ये php का देखिए जो भी लेटेस्ट वर्जन है 8.3 उसको डाउनलोड कर रहा है। देखिए क्विकली इसको डाउनलोड करेगा, php का जो वर्जन है उसको डाउनलोड कर रहा है। इसके बाद ये नोड को भी डाउनलोड करेगा और उसको भी इंस्टॉल करेगा। येस पूछे तो येस करना है पावर शेल के लिए और ये पावर शेल ओपन करेगा, यहाँ पर डाउनलोड करेगा node JS I believe और फिर उसको इंस्टॉल एक्सट्रैक्ट करके इंस्टॉल भी करेगा। देखिए नोड जेएस का 22.3.0 वर्जन ये डाउनलोड कर रहा है 64 बिट। ओके, सो नोड भी हमारा इंस्टॉल हो चुका है और ये कह रहा है कि अगर आपके पास प्रो वर्जन है तो उसका लाइसेंस की इंटर कीजिए, बट हमारे पास नहीं है तो हम लोग क्या करेंगे, स्किप नाउ में क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक कीजिए, स्किप हो गया और ये ओपन भी हो गया, कुछ इस तरीके से ओपन होकर हमें दिख जाता है। ओके, सो ऐसे तो ये ऑटोमेटिकली लॉन्च ये ऑन स्टार्टअप इसमें देखिए, बट ये करना नहीं था। Get let's let's get started में क्लिक करना है, फिर ये जस्ट वंस में करेंगे तो ऑफिशियल डॉक ये हमें ओपन करके देगा Laravel Herd का, जिसमें गेटिंग स्टार्टेड रहेगा सर्विंग साइट का, कुछ इस तरीके से। इसमें कहता है कि जो भी आप डायरेक्टरी बनाएंगे, जो भी आपका प्रोजेक्ट फोल्डर रहेगा वह और डॉट टेस्ट करके आपका एक यूआरएल बनेगा जिसमें आपका साइट सर्व होगा, जो प्रोजेक्ट रहेगा वो सर्व होगा। और ये आपको मिलेगा कहाँ पर, ये आपको मिलेगा आपके यूज़र नेम पे, हर्ड नाम का एक फोल्डर क्रिएट होगा और उसके अंदर में आपको ये मिलेगा। ओके, और कुछ इस तरीके से दिखता है। फिर इसमें कुछ सी एल आई है, जिसे लिंक करना आपको कोई प्रोजेक्ट तो आप लिंक कर सकते हैं हर्ड के साथ, अगर लिंक करना है तो बस यही बता रहा है। इसमें सर कुछ खास नहीं, इसको करते हैं क्लोज और इसको भी क्लोज करता हूँ अभी के लिए, इसको करते हैं नीचे और ये है इसका पूरा यू आई जो देख रहे हैं। इसमें आपको दिख रहा होगा इंजन एक्स हमारा रनिंग स्टेट में है तो ग्रीन कलर में दिख रहा है, php रनिंग में है तो वो ग्रीन कलर में दिख, वरना ये रेड में दिखता है जब नहीं होता है। तो स्टॉप करेंगे तो ये लाल रंग में हो जाएगा। अभी दोनों ही रनिंग स्टेट में है। अभी आगे बढ़े उससे पहले यहाँ पर सी एम डी ओपन करते हैं और यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहता हूँ php का वर्जन। तो P H P dash dash version और यहाँ आपको php का वर्जन दिख जाएगा बिकॉज php इंस्टॉल हुआ है। साथ में आप नोड डैश डैश वर्जन देख सकते हैं, तो नोड का भी वर्जन आपको माफ कीजिएगा नोड डैश डैश वर्जन नोड वर्जन आपको देखने को मिल जाएगा, जो भी twenty two point three point zero था वह। अब चूँकि php हुआ है तो कंपोजर भी आपका हो गया होगा, नोड हुआ तो एनपीएम भी हो गया होगा, जाहिर सी बात है, ये तो आपको सबको पता होगा। इसको क्लोज करता हूँ सीएमडी को और यहाँ पर देखिए पहले मैं बात करता हूँ, पहले मैं बात करता हूँ इसमें राइट क्लिक की। तो इसको अगर मैं क्लोज़ कर दूँ अभी के लिए, और जैसे आप इसको ओपन करते हैं यानी कि हर्ड एप्लीकेशन जैसे आप रन करते हैं वैसे आपको यहाँ पर एक आइकन देखने को मिलता है। इसमें राइट क्लिक करेंगे तो आपको इस तरीके से दिखाई देगा। इसमें जो हर्ड प्रो दिख रहा है ये सारा प्रो वर्जन का फीचर है, तो हमें ये फीचर नहीं मिलने वाला, ना मेल ना डंप ना लॉग व्यूअर ना ही सर्विसेज, ये सारी चीज़ें हमें नहीं मिलेगी हम लोग फ्री वर्जन में। तो सर्विसेज में इंजन एक्स php दो चीज़ें रन कर रही है, तो ये आप यहाँ से स्टॉप स्टॉप कर सकते हैं, स्टार्ट कर सकते हैं सर्विसेज को। इसके अलावा php के अगर अलग अलग वर्जन हो तो यहाँ से आप P H P eight point three, P H P eight point two, P H P eight point one इस तरीके से हो सकते हैं और इसमें सब सेलेक्ट कर सकते हैं कि कौन सा php वर्जन आपको चाहिए। और यहाँ से आप ओपन कर सकते हैं कॉन्फ़िगरेशन फाइल। तो मैंने इसमें इसमें अगर क्लिक किया तो देखिए मुझे ये डॉट कॉन्फिग मेरे यूज़र नेम के अंदर में यानी कि सी ड्राइव में जाना है, फिर यूज़र यूज़र्स में जाना है, देन यूज़र नेम आर है मेरा तो आर के अंदर में है, आपको जो भी होगा वह दिखेगा। देन डॉट कॉन्फिग और हर्ड इसके अंदर में आपको सारी चीज़ें मिलती है, मतलब जो कॉन्फिग फाइल होती है वह यहाँ पे देखो इस कॉन्फिग के अंदर जाएंगे तो आपको इंजन का कॉन्फिग मिलेगा। अगर आप php कॉन्फिग चाहते हैं तो आपको यहाँ पर php का कॉन्फिग मिलेगा। ये वर्जन स्पेसिफिक होता है, यानी कि मल्टीपल वर्जन आप इसमें मैनेज कर सकते हैं। देन यहाँ पर प्रो है इसका, उसके बाद ये वैलेट ये यूज़ करता है बिहाइंड द सीन, उसका यहाँ पर दिया गया है। ओके, इसको कर देता हूँ क्लोज और वापस आते हैं यहाँ पर, माफ कीजिएगा, इसमें राइट क्लिक करते हैं। तो यहाँ पर ये हमने देखा, अभी यहाँ पर है सेटिंग्स, इसमें क्लिक करते हैं तो ये यूआई ही ओपन होता है। अगर वापस से चलते हैं यहाँ पर राइट क्लिक करते हैं और इसके बाद यहाँ पर है अपडेट चेक करने का, और यहाँ पर है क्विट, यानी कि अब आपको इसका यूज़ नहीं करना है तो आपको स्टॉप करना है सारा सर्विस और इसको क्विट कर सकते हैं, बंद कर सकते हैं, बंद हो जाएगा। सिर्फ इस यूआई को क्लोज़ करने से आपका बंद नहीं होता, मतलब अगर सिर्फ इस यूआई को अगर आप क्लोज़ करते हैं तो ये बंद नहीं होता, ये बैकग्राउंड में ये रन होता रहता है, तो आपको यहाँ से आके क्विट करना पड़ेगा तभी ये रन बंद होता है, मतलब हमेशा के लिए। आप यहाँ से ओपन करने के बाद आप सिंपली यहाँ पे क्लिक करेंगे और ये रन हो रहा है तो आपको सेम यूआई देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं इस डैशबोर्ड की। तो डैशबोर्ड में आपको पहले दिखता है एक्टिव सर्विस, आपको ग्रीन कलर में दिखेगा कौन कौन सा आपका एक्टिव सर्विस है, स्टॉप कर सकते हैं, स्टार्ट कर सकते हैं। ये हार्ड प्रो, प्रो के लिए ये सारे वर्जन है। ग्लोबल php वर्जन आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं, बट हमारे केस में सिर्फ एक ही अभी PHP 8.3 इंस्टॉल है तो वही आपको दिख रहा है। अगर आपके सिस्टम में मल्टीपल हो तो मल्टीपल आपको देखने को मिल जाएगा। कहाँ से मल्टीपल आप इंस्टॉल करेंगे वह भी आपको दिखाऊंगा। इसका जनरल वाले टैब में आते हैं और यहाँ हर्ड पाथ यानी कि जो आपका प्रोजेक्ट रहेगा वह रहेगा आपके यूजर सी ड्राइव में, यूजर्स में, यूजर नेम जो रहेगा वह हर्ड के अंदर में सारा प्रोजेक्ट आपका यहाँ पर जाके सेव होने वाला है। देन आप स्टार्टअप करना चाहते हैं लॉगिन में तो आप इसको चेक कर सकते हैं। अगर आप अपडेट चेक करना चाहते हैं तो यहाँ पर, और स्टेटस आपको भी दिख रहा होगा ग्रीन, और ये पोर्ट लेता है फिफ्टी फाइव थाउजेंड का। अब इसको चाहें तो चेंज चेंज कर सकते हैं। देन डिबग मोड यहाँ से इनेबल डिसेबल करने का ये दे देता है। आपको अगर चेंज करना हो तो आप ऐड पाथ कर सकते हैं और फिर इस वाले को डिलीट कर सकते हैं, बट मुझे डिफॉल्ट यही रहना देना है। इसके बाद साइट्स आती है, यहाँ पर जो भी आप प्रोजेक्ट क्रिएट करेंगे उसका एक साइट क्रिएट होता है, एक डोमेन क्रिएट होता है डॉट टेस्ट के साथ, वह सारा का सारा साइट लिस्ट होकर आपको यहाँ पर दिखेगा।
और यहाँ पर उस साइट के लिए कौन सा PHP वर्जन यूज़ हो रहा है, क्या आप एक्शन परफॉर्म कर सकते हैं, वह सब दिखेगा। सिक्योर है यानी यानी कि एच में ओपन करना है या फिर एच में, वह भी आप यहाँ पर डिसाइड कर सकते हैं। उसका पाथ क्या हुआ और जो यूआरएल बनेगा वह सारी चीज़ आपको दिखेगी। यहाँ से ये रीलोड का बटन है, ये रिफ्रेश का बटन है और यहाँ से आप साइट को ऐड कर सकते हैं या फिर एक नया प्रोजेक्ट क्रिएट कर सकते हैं। इसको मैं अभी के लिए क्लोज कर देता हूँ, मैं आपको दिखाऊंगी कैसे करते हैं लेकिन बाद में। PHP वाले टैब में आते हैं तो यहाँ पर आपको PHP का अलग अलग वर्जन दिखाई देता है। अभी हमारे केस में 8.3 इंस्टॉल है तो वो आपको चेक दिखता है, आप चाहें तो 8.2 यहाँ से इंस्टॉल कर सकते हैं। फिर आपको यहाँ पर सिलेक्ट करने का मौका मिलेगा कि 8.3 करना है या फिर 8.2 करना है। ओके, देन यहाँ पर मैक्स फाइल अपलोड साइज़ है, इसको आप चाहे तो चेंज कर सकते हैं। मेमोरी लिमिट यहाँ पर दिया गया है, उसको भी आप चेंज कर सकते हैं। बेस पोर्ट 9000 का, इसको भी चाहे तो आप चेंज कर सकते हैं। नोड वर्जन को यहाँ से मैनेज करने का है, नोड वाले टैब में क्लिक करना है और अभी नोड का 22.3.0 वर्जन है तो ये चेक दिख रहा है। आप चाहें तो 20 वर्जन या फिर 18 वर्जन या फिर 16 वर्जन भी इंस्टॉल कर सकते हैं, मल्टीपल वर्जन भी इसमें मैनेज कर सकते हैं। देन यहाँ पर एक्सपोज है, एक्सपोज में अगर आपको अपना लोकल जो वेबसाइट आप डेवलप कर रहे हैं उसको अगर ओवर द इंटरनेट अगर आपको यूज़ करना है तो फिर आप उसके लिए एक्सपोज टोकन का यूज़ कर सकते हैं। बट अभी मैं आपको ये दिखाने वाला नहीं हूँ। सो यहाँ पर आपको शॉर्टकट की दिख जाएगी सारी की सारी, और ये सर्विसेज, मेल्स, डम्प्स, ये सारे प्रो वर्जन है, हर्ड प्रो भी प्रो वर्जन है। और अबाउट में बस आपको दिखता है कि हर्ड का कौन सा वर्जन आप यूज़ कर रहे हैं, इसके ऑफिशियल साइट पे देख सकते हैं और यहाँ से एक्नॉलेजमेंट आप निकाल सकते हैं। तो इस यूआई का इतना ही इंट्रोडक्शन है। अब मेन काम जो हमारा है वह है प्रोजेक्ट क्रिएट करना हर्ड का यूज़ करके। तो इसको डाउनलोड कैसे करना है, इंस्टॉल कैसे करना है, इसका बेसिक इंट्रोडक्शन आपको सब मिल जाता है। अब हम लोग देख रहे हैं कि प्रोजेक्ट कैसे क्रिएट कर सकते हैं आप हर्ड का इस्तेमाल करके। पहले यूआई के थ्रू दिखाता हूँ, फिर आपको सीएलआई के थ्रू भी दिखाऊंगा। तो अभी के लिए आपको क्या करना है, साइट्स में जाना है और इससे पहले कि हम लोग कोई प्रोजेक्ट क्रिएट करें, मैं चाहता हूँ कि आप इसका होस्ट फाइल देखिए। तो यहाँ पर आपको दिस पीसी में जाना है, इस सिस्टम का होस्ट फाइल आपको सी ड्राइव में जाना है, देन यहाँ से विंडोज़ में, विंडोज़ के बाद आपको सिस्टम 32 पे जाना पड़ेगा। जस्ट मिनट में इसको निकाल के लाता हूँ 32, और यहाँ से आपको जाना है, अगर मैं गलत नहीं तो ड्राइवर्स में, ड्राइवर्स में गए, इसके बाद E T C, E T C के अंदर में एक होस्ट फाइल होता है जिसपे हमारा आई पी का हम लोग होस्ट नेम देते हैं। तो यहाँ इसी को ये एडिट करता है, इसीलिए इसने हमें एडमिन प्रिविलेज मांगा हुआ है। इसको राइट क्लिक करके ओपन कीजिए, ओपन विथ में, और नोटपैड में आप इसको ओपन कर सकते हैं, या नोटपैड प्लस प्लस में या वी एस कोड में। अगर इसको थोड़ा सा जूम करके मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ सबसे नीचे ये दिखता है Herd generated host do not change, Herd and Herd generated host. अभी आपको इन दोनों के बीच में कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है। अभी जैसे प्रोजेक्ट क्रिएट करेंगे वैसे इसकी आईपी दिखेगी, ये लोकल आईपी, और उसका एक इस तरीके से एक आपको डोमेन दी जाएगा डॉट टेस्ट करके। चलिए दिखाता हूँ पहले आपको। सो, मैं क्या करता हूँ, मैं इसको करता हूँ नीचे और इसको क्लोज कर देते हैं। इसको क्लोज कर दिया। अब एक प्रोजेक्ट थोड़ा क्रिएट करने वाले हैं, तो देखिए किस तरीके से क्रिएट है। इस प्लस वाले बटन पे क्लिक करना है और यहाँ आपको ऑप्शन मिलता है कि आप क्या स्टार्टर किट लेना चाहते हैं, क्या आप Laravel ब्रिज के साथ इसको ये ऑथेंटिकेशन देता है, बाय डिफॉल्ट प्रोवाइड करता है। Laravel ब्रिज एक ऑथेंटिकेशन को प्रोवाइड करेगा, जेट स्ट्रीम को एक ऑथेंटिकेशन प्रोवाइड करेगा, बट थोड़ा सा Laravel ब्रिज से थोड़ा सा अच्छा होता है, मतलब एडवांस होता है। बट हमें कुछ भी नहीं करना, हमें नो स्टार्टर किट लेना है, नॉर्मल सा एक Laravel का प्रोजेक्ट क्रिएट करना है। इसमें सेलेक्ट करना है, नेक्स्ट में क्लिक कीजिए और प्रोजेक्ट का क्या नाम रखना है, तो मैं लिखता हूँ first project. Then testing framework कौन सा यूज़ करना है, php यूनिट या पेस्ट, तो मैं पेस्ट में रहता हूँ। और ये टारगेट लोकेशन आपका सेम वही रहने देना है डिफ़ॉल्ट, और नेक्स्ट में क्लिक करना है। देन ये प्रोजेक्ट हमारा क्रिएट करेगा। थोड़ा सा ये टाइम लेगा और इंटरनेट आपका चाहिए इसमें, तो आपको थोड़ा सा इसका टाइम देना पड़ेगा। सो जाइए, सो जाइए मतलब थोड़ा सा लगभग पाँच से दस मिनट लग सकता है, इंटरनेट स्पीड पर डिपेंड करता है। और जब ये प्रोजेक्ट क्रिएट हो जाएगा तब मैं आपके पास वापस आता हूँ। अरे भाई जल्दी हो जाओ। ओके गाइस, फाइनली इंतजार करने के बाद हमारा प्रोजेक्ट क्रिएट हो चुका है। आप देख सकते हैं कि ओपन इन ब्राउजर का ऑप्शन मिल रहा है, यहाँ पर क्लिक करते हैं तो ये ब्राउजर में ये प्रोजेक्ट हमारा ओपन होगा। प्रोजेक्ट का यहाँ पर डोमेन आप ध्यान में रखिएगा, ये लोकल होस्ट या फिर एक सौ सत्ताईस दशमलव जीरो दशमलव जीरो दशमलव वन के साथ ओपन नहीं हुआ है, बल्कि ये ओपन हुआ है हमारा फर्स्ट डैश प्रोजेक्ट, जो प्रोजेक्ट का नाम था हुआ, और साथ में डॉट टेस्ट के साथ ये हमारा प्रोजेक्ट रन होकर आपको दिख रहा है। ये डिफ़ॉल्ट थीम है इसका जो आपको दिख रहा है। किसी कोई प्रोजेक्ट अगर आप Laravel क्रिएट करते हैं तो ये डिफ़ॉल्ट थीम होता है जो आपको दिखता है। बस इसी प्रोजेक्ट को एडिट करना और अपना खुद का बनाना है। ये प्रोजेक्ट आपको मिलेगा कहाँ पर, जो हमारा क्रिएट हुआ हुआ इसका सोर्स कोड वगैरह, तो इसको क्लोज कर दीजिए। और यहाँ पर आपको ये लिस्ट, इसका पाथ वगैरह सब कुछ दिखेगा। देखिए दिख रहा है फर्स्ट प्रोजेक्ट डॉट टेस्ट और हर्ड, और ये फर्स्ट प्रोजेक्ट इसका पाथ आपको दिख रहा होगा। यहाँ पर आप चाहें तो इसी साइट को php के अलग वर्जन में रन कर सकते हैं, बट अभी हमारा 8.3 है तो इसी में हमारा रन हो रहा है हो रहा है। यहाँ पर आप ओपन इन ब्राउजर में और यहाँ से आप इसको ओपन टिंकर में कर सकते हैं, बट हमें करने की आवश्यकता नहीं है। अगर आप इसको अभी आप देखिए, अभी ये हमारा एच डी पी में चल रहा है, चल रहा है नॉट सिक्योर आपको दे रहा हूँ, एच डी पी में चल रहा है। इसको अगर कॉपी करते हैं और यहाँ पर पेस्ट करते हैं, एच डी पी में आपको दिखेगा। बट अगर आपको एच डी इसी प्रोजेक्ट को लोकल में एच डी पी एस में चलाना है तो उस केस में आप यहाँ पर आकर और इस बटन पर क्लिक करेंगे, थोड़ा सा ये टाइम लगेगा सेटअप करने में, और फिर यही प्रोजेक्ट आपका एच डी पी एस के साथ रन करने लगेगा। उसको दिखाऊंगा लेकिन थोड़ी देर के बाद। तो ये हमारा एक पहला प्रोजेक्ट है जो हमने यहाँ से क्रिएट किया। यहाँ पर क्लिक करना बटन पर और फिर आप नेक्स्ट प्रोजेक्ट क्रिएट करना चाहें तो यहाँ पर नेक्स्ट में क्लिक कीजिए और ये एक नया प्रोजेक्ट आपके लिए क्रिएट करके दे देगा। फिर प्रोजेक्ट का आपको नाम सेपरेट रखना पड़ेगा। इसका जो डायरेक्टरी है वह मैं आपको दिखाता हूँ, वह डायरेक्टरी आपको मिलेगा कहाँ से, तो उसके लिए आपको जाना पड़ेगा कहाँ पर, जहाँ वहाँ पर जाएंगे उससे पहले होस्ट फाइल को चेक कर लेते हैं कि ये होस्ट फाइल इसमें किया क्या। तो ओपन विथ में क्लिक किया मैंने और इसमें नोटपैड जस्ट वंस, और आप यहाँ पर ध्यान दीजिएगा जहाँ पर मैंने आपको बताया था ध्यान देने के लिए इन दोनों के बीच में, तो यहाँ पर देखिए ये क्या करता है, ये लोकल जो हमारा आईपी होता है उस पर एक इस तरीके से डोमेन सेटअप करता है। इसी वजह से हमारा ये जो प्रोजेक्ट है जो आप अभी देख रहे हैं ये वाला प्रोजेक्ट, ये इस डोमेन पर हमारा हमारा ओपन हो रहा है। ये लोकल होस्ट ही है बट इसका एक नाम दे दिया गया है इस तरीके से। चलिए अब दिखाता हूँ कि इसका डायरेक्टरी कहाँ पर है। तो जितने भी आप ऐड करेंगे, जितने भी आप प्रोजेक्ट क्रिएट करेंगे, सभी का आपको इसी तरीके से देखने को मिलेगा। यहाँ पर एक नाम क्रिएट होके, यानी कि यही आईपी तो यही रहेगी, बस नाम इसका अलग अलग चेंज होता रहेगा। इसको करते हैं क्लोज। क्लोज करने के बाद इस कहाँ जाना है आपको डायरेक्टरी देखना है तो सी ड्राइव में, सी ड्राइव के बाद यहाँ से यूजर्स में, यूजर्स के बाद आर में, जो यूज़र नेम रहेगा उसमें जाना है। यहाँ हर्ड नाम का एक फोल्डर आपको दिखेगा और यहाँ पर हमारा फर्स्ट प्रोजेक्ट का पूरा सब कुछ फाइल, पूरा सोर्स कोड है। इसी में इसी को आपको ओपन करना है अपने वी एस कोड में, राइट क्लिक करके वी एस कोड या फिर नोटपैड जो भी आप यूज़ करते हैं कोड एडिटर, और फिर आपको अपना प्रोजेक्ट जो भी काम करना है वह काम आप कर सकते हैं। ये हमारा प्रोजेक्ट डायरेक्टरी स्ट्रक्चर है। ओके जी, तो ये हो गया प्रोजेक्ट कैसे क्रिएट करना है उसके बारे में जानकारी। इसको कर देता हूँ मैं क्लोज। और बात करते हैं हम लोग किस चीज़ की कि ये तो हमने यहाँ से प्रोजेक्ट क्रिएट करना सीखा। अगर मुझे सी एल आई से करना है, यानी कमांड लाइन से, तो कैसे करेंगे? उसके लिए क्या करना है, पहले तो कमांड लाइन ओपन करना पड़ेगा, या फिर आप यहाँ पर हैं तो इसमें बैक कीजिए और यहाँ पर आप यहाँ पर नहीं ओपन करते हैं, हम लोग इसमें सी एम डी से ओपन करते हैं। सो यहाँ पर यहाँ एक्चुअली मैं इस तरीके से ओपन कर सकता हूँ। राइट क्लिक कर, शिफ्ट प्रेस करना है, राइट क्लिक करना है और यहाँ आपको मिलेगा ओपन इन टर्मिनल या फिर ओपन पावर शेल विंडो here. तो मैं पावर शेल ओपन करता हूँ। मैंने पावर शेल ओपन किया, देखिए यहाँ पर पावर शेल मेरा ओपन हो रहा है। देखिए ओपन हो गया, आपको यहाँ पर दिख रहा होगा। थोड़ा जूम कर देता हूँ आप लोगों के लिए, देखिए इतना जूम काफ़ी होगा। और यहाँ पर आपको क्या करना है, सी एल आई से अगर आपको प्रोजेक्ट क्रिएट करना है तो आपको, मैं जूम कर देता हूँ, यहाँ पर लिखना है laravel न्यू, क्योंकि laravel हमारा इंस्टॉल है। मैं आपको दिखाता हूँ laravel का वर्जन, तो laravel डैश डैश वर्जन, ये सब इंस्टॉल हो जाता है ऑटोमेटिकली जब आप इंस्टॉल करते हैं laravel Herd. तब देखिए laravel का है 5.7.2, ये laravel का वर्जन नहीं, ये laravel इंस्टॉलर का वर्जन आपको दिख रहा है। Laravel तो हम लोग 11 यूज़ करेंगे। तो प्रोजेक्ट क्रिएट करने के लिए क्या करना है, laravel लिखना है, न्यू लिखना है, प्रोजेक्ट का नाम, तो मैं लिखता हूँ सेकंड प्रोजेक्ट और सिंपली इंटर की इंटर की प्रेस कीजिए और यहाँ पर कहेगा कि क्या आप यूज़ करना चाहते हैं, starter kit, no starter kit या फिर laravel ब्रिज या फिर laravel जेट स्ट्रीम। तो नो स्टार्टर किट, इसके लिए आपको नन लिखना पड़ेगा। अगर ब्रिज यूज़ करना है तो ब्रिज लिखना पड़ेगा, अगर जेट स्ट्रीम तो जेट स्ट्रीम लिखना पड़ेगा। मैं यहाँ पर नन लिख रहा हूँ और इंटर की प्रेस करते हैं। फिर पूछता है कि कौन सा टेस्टिंग फ्रेमवर्क आपको यूज़ करना है। अगर जीरो करेंगे तो पेस्ट होगा, वन करेंगे तो php यूनिट। मैं जीरो कर रहा हूँ बिकॉज मुझे पेस्ट चाहिए, तो मैंने जीरो लिखा, इंटर की प्रेस किया और फिर ये अब क्रिएट करने में लग गया हुआ है। तो क्रिएट करेगा, फिर कुछ कुछ चीज़ें और पूछता है ये जो आपको आगे देखने को मिलेगी। सो इसको कंप्लीट होने देते हैं, फिर देखते हैं आगे। ओके, सो अभी ये पूछ रहा है कि कौन सा डेटाबेस आपको यूज़ करना है। बाय डिफॉल्ट इसमें एसक्यूलाइट है, तो हम लोग एसक्यूलाइट ही यूज़ करेंगे। आप चाहें तो इंटर की प्रेस कर सकते हैं, बट हम लोग एसक्यूलाइट यहाँ लिख देते हैं। एसक्यूलाइट लिखा, इंटर की प्रेस किया और ये डेटाबेस भी सेटअप करके हमें दे देगा। माई एसक्यूएल अगर आपको करना है तो माई एसक्यूएल आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा अलग से, वो आपको laravel Herd में नहीं मिलेगा। मरिया डीबी करना तो मरिया डीबी आपको अलग से इंस्टॉल करना पड़ेगा। पोस्टग्रे अगर आप यूज़ करना चाहते हो तब उसके लिए भी आपको अलग से इंस्टॉल करना पड़ेगा, बिकॉज वह है नहीं इंस्टॉल हमारे सिस्टम में, और नहीं आपको laravel Herd वो प्रोवाइड करता है। Laravel Herd वो देता है लेकिन आपको प्रो वर्जन लेना पड़ेगा। माई एसक्यूएल वगैरह हमें नहीं मिलता है फ्री वाले में। सो हमने एसक्यूलाइट यहाँ पर सेटअप किया हुआ है जो भी डेटाबेस है, जो क्योंकि laravel अब बाय डिफॉल्ट एसक्यूलाइट यूज़ करता है, इसलिए हम लोगों ने उसी का यूज़ किया, बिकॉज उसमें ज़्यादा कुछ सेटअप करना पड़ता है नहीं और ईजिली यूज़ होता है। जेंगो में भी एसक्यूलाइट यूज़ होता है बाय डिफॉल्ट। बाकी आप प्रोडक्शन में क्या यूज़ करना चाहते हैं वह आप अपना खुद का सेटअप कर सकते हैं, बट यहाँ डेवलपमेंट के लिए एसक्यूलाइट काफ़ी होता है। सो दोस्तों ये हमारा हो गया। अभी यहाँ से हम लोग रन करते हैं तो मे भी कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। हम लोग क्या करते हैं, हम लोग यहाँ पर देखते हैं पहले कि मैं इसको कर देता हूँ नीचे, या फिर इसको एग्जिट कर देते हैं। यहाँ से एग्जिट किया, ये हमारा देखिए आपको सेकंड प्रोजेक्ट यहाँ पर दिख जाता है फोल्डर, वही डायरेक्टरी स्ट्रक्चर आपको दिखेगा सेम जो फर्स्ट प्रोजेक्ट में था वही। हमें क्या चेक करना है, हमें चेक करना है कि यहाँ पर हमारा ये आया है या नहीं। तो आप क्या कर सकते हैं, आप इसको क्लोज कीजिए और यहाँ से इसको क्विट मारिए, यहाँ से राइट क्लिक करना है, क्विट मारना है, ये क्विट हो गया। फिर वापस इसको ओपन कीजिए, यहाँ पर राइट क्लिक कीजिए, फिर से ओपन, और आपको यूआई दिखता है। अगर यूआई नहीं दिखता तो आप यहाँ पर आकर इसमें एक बार क्लिक कीजिएगा, यूआई आपको दिखेगा।
देन आपको जाना है साइट्स वाले टैब में और यहाँ आपको दिख जाता है सेकंड प्रोजेक्ट। तो सेकंड प्रोजेक्ट ओपन करने के लिए देखिए ये हमारा 8.3 पे चल रहा है, यहाँ पर ओपन इन ब्राउजर है, यहाँ पर क्लिक करते हैं और यहाँ आपको दिख रहा है डोमेन कि सेकंड प्रोजेक्ट डॉट टेस्ट। तो सेकंड प्रोजेक्ट भी हमारा रन हो रहा है और अच्छे तरीके से रन हो रहा है, कोई इशू वगैरह हमें दिख नहीं रहा। क्या फर्स्ट प्रोजेक्ट भी ओपन हो सकता है? मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ फर्स्ट प्रोजेक्ट डॉट टेस्ट में, यहाँ पर क्लिक करते हैं इसके ओपन इन ब्राउजर वाले पे क्लिक किया और देख सकते हैं कि फर्स्ट प्रोजेक्ट डॉट टेस्ट के डोमेन के साथ ये फर्स्ट प्रोजेक्ट भी हमारा रन हो रहा है। तो सेकंड प्रोजेक्ट भी और फर्स्ट प्रोजेक्ट भी हमारा अपने अपने इसकी डोमेन ही मान लीजिए, इसके साथ ही हमारा रन हो रहा है। तो आप सी एल आई से क्रिएट करें या फिर आप यहाँ से क्रिएट करें अपना प्रोजेक्ट, आपका दोनों ही प्रोजेक्ट यहाँ पर आता है और ये रन होता है। कुछ इस तरीके से रन करना होता है आपका अपना प्रोजेक्ट। फिर आप कोड वी एस कोड में निकालिए, ये जो कोड है वह, और उसको एडिट कीजिए और उसका आउटपुट आपको आपके वेब ब्राउजर में देखने को मिलेगा। अभी सिक्योर की बात करें, जैसे कि यहाँ पर ये अभी आपको दिख रहा है एच टी टी पी में, अगर आप इसको एच टी टी पी एस में ओपन करना चाहते हैं, यहाँ पर देखिए ये एच टी टी पी में आपको दिख रहा है, लेकिन इसको अगर सिक्योर बना एच टी टी पी एस में अगर आपको ओपन करना है डेवलपमेंट में ही, कोई एस एस एल सर्टिफिकेट वगैरह नहीं चाहिए अभी के लिए हमें, तो सिंपली क्या करना है, यहाँ पर आना है इस वाले सिक्योर्ड वाले इस सेक्शन में, मतलब इस कॉलम में, और जिस प्रोजेक्ट को आपको एच टी पी एस में ओपन करना है उसमें ताले वाले पे क्लिक कर दिया। अभी ताला खुला हुआ है जो सेकंड प्रोजेक्ट है मेरा, तो मैं इसमें अगर क्लिक करूँ तो ये इसको सेटअप करेगा एच टी पी एस के लिए और फिर ये मेरा एच टी पी एस के साथ मेरा ओपन होगा। तो इसके बीच में जितनी बार भी ये येस पूछे उतनी बार आप येस क्लिक करते जाइए और ये 3 4 5 बार पूछ लेता है लगभग, तो आपको बार बार येस में क्लिक करना है। तो देखिए ये ताला लॉक हो चुका है और यहाँ पर आपको एच टी टी पी एस करके अब यू आर एल दिखेगा। तो मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ आता हूँ और इसी प्रोजेक्ट को हम लोग कॉपी करेंगे। अब ये एच टी टी पी में नहीं, अभी हम लोग एच टी टी पी एस में उसको प्राइवेट मोड प्राइवेट विंडो में और पेस्ट किया मैंने और इसको मैं इंटर की प्रेस करता हूँ। तो अभी देखिए ये H T T P S automatically मेरा ले ले रहा है और एच टी टी पी एस में देख सकते हैं ताला भी यहाँ लॉक हो चुका है, सिक्योर कनेक्शन दिख रहा है। एच टी टी पी एस में मेरा ये लोकल प्रोजेक्ट है जो एच टी टी पी एस में मेरा ओपन होता है। तो ये हेल्पफुल हो सकता है क्योंकि कभी कभी क्या होता है कि हम लोग लोकल डेवलपमेंट में जब हमारे लोग अपना प्रोजेक्ट बनाते हैं, एच टी टी पी में बनाते हैं, फिर जब हम लोग एच टी टी पी एस में प्रोडक्शन में लेके जाते हैं तो कुछ प्रोडक्शन बग निकल के आती है, वो बग यहाँ पर कम हो सकता है अगर हम लोग ये यूज़ करते हैं उस केस में। ओके जी, तो ये हो गया क्लोज और यहाँ से इसको भी मैं क्लोज कर देता हूँ बिकॉज अब बस इतना ही दिखाना, इससे ज़्यादा इसमें कुछ दिखाने के लिए है नहीं। प्रोजेक्ट कीजिए और रन कीजिए और क्विट करने का मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। डिलीट करने का वही सिंपल सा तरीका है कि आपको वहाँ से अपना प्रोजेक्ट डिलीट कर देना, यहाँ से भी आपका गायब हो जाए। इसके अलावा अगर आप ऑफिशियल डॉक में जाते हैं तो कुछ कमांड्स यहाँ पर आपको देखने को मिलती है। जैसे आप सर्विंग साइट में जाइए तो अगर आपको कोई प्रोजेक्ट है जो कि आपको लिंक करना है अपने इस Laravel Herd के साथ, तो आप इसमें लिंक का यूज़ कर सकते हैं, हर्ड लिंक और प्रोजेक्ट का जो नाम है वह। उसी तरीके से आगे बढ़िए और डेटाबेस में, बट डेटाबेस के लिए हमारे पास से कोई ऑप्शन नहीं बचेगा क्योंकि हम लोग प्रो वर्जन में नहीं है, इसी वजह से। मैनेज करना हो php तो php मैनेज आप कर सकते हैं। उसके लिए देखिए कुछ इस तरीके से आपको php के अलग अलग वर्जन यहाँ पर दिखाई देंगे, बट हमें दिख नहीं रहा क्योंकि हमारा सिर्फ एक ही php का वर्जन इंस्टॉल है, इसी वजह से हमारा सिर्फ एक दिख रहा है, यहाँ पर दिख रहा होगा दो। सी एल आई से अगर आप चेंज करना चाहते कर सकते हैं, हर्ड यूज़ और जो php का वर्जन रहेगा वही, क्या खुल गया भाई, जो php का वर्जन रहेगा वो आप चेंज कर सकते हैं। आप अलग अलग वर्जन यहाँ से सेट कर सकते हैं अलग अलग प्रोजेक्ट के लिए, या फिर आप अलग अलग इस तरीके से आइसोलेट भी आइसोलेट भी कर सकते हैं। फिर आप herd P H P, herd composer, herd बीच php, इस तरीके से ये कमांड से जो आप रन करके देखिएगा कि इसमें क्या आपको आउटपुट मिलता है। php सेटिंग्स के लिए आप ये देख लीजिएगा, इसके लिए हार्ड रिस्टार्ट करके है कमांड, अगर आपको रिस्टार्ट करना है तो। और मैनेज नोड जेएस वर्जन, यहाँ पर मैनेज करने के लिए नोड जेएस अगर आपको मैनेज करना है तो ये सब एक बार आकर आपको जरूर से पढ़ना है। और क्या बताऊँ, इसमें सिक्योरिंग साइट मैं आपको दिखा चुका हूँ प्रैक्टिकल कि एच टी पी एस में कैसे करते हैं। इसको सिक्योर अनसिक्योर आप बना सकते हैं, जैसे सिक्योर करना एच टी पी एस में लेके जाना तो सिक्योर कमांड का यूज़ कीजिएगा, एच टी पी में वापस लेके जाना तो अनसिक्योर कमांड का भी यूज़ कर सकते हैं। हार्ड लिखना है, अनसिक्योर लिखना है और प्रोजेक्ट का नाम लिखना होता है, एग्जाम्पल साइट लिखना होता है। उसके बाद यहाँ शेयरिंग साइट है जिसमें आप अपना एक्सपो का एक्सपोज का टोकन यूज़ करते हैं, बट ये दिखाना नहीं है मुझे अभी के लिए। शॉर्टकट्स यहाँ पर आपको दिखती है, और फिर ये नहीं दिखाना, ये सब नहीं, ये कुछ नहीं, कमांड लाइन में आते हैं तो कुछ कमांड्स आपको दिखती है ये वाली। और ये प्रो के लिए, यहाँ ये भी प्रो के लिए, ये सारे देखिए MySQL, Redis, Laravel reverb, mail search, और ये आपको सिर्फ प्रो वर्जन मिलेगा, फ्री में नहीं मिलेगा। अनइंस्टॉल करना है अगर ये, तो आप सिंपल सा तरीका है, अनइंस्टॉल अनइंस्टॉल हार्ड में आते हैं और अनइंस्टॉल करने के लिए आपको पहले हार्ड को क्विट करना है, यानी कि यहाँ से देखिए इस तरीके से क्विट करना पड़ेगा। क्विट करने के बाद आप अपने प्रोग्राम फाइल में जाएंगे, यानी कि राइट क्लिक करना है यहाँ पर और इंस्टॉल ऐप्स में, और फिर आप इसको अन इंस्टॉल कर सकते हैं हार्ड को। देन आप डिलीट कर लीजिएगा हार्ड में कॉन्फ़िग फाइल को। कॉन्फ़िग का जो फोल्डर है हार्ड, देखिए आपको यूज़र प्रोफाइल के अंदर डॉट कॉन्फ़िग के अंदर यहाँ पर मिलेगा, उसको डिलीट कर देना है। देन एन वी एम को भी अनइंस्टॉल कर लेना है। ओके, तो ये कॉन्फ़िग फाइल मैं आपको ऑलरेडी दिखा चुका हूँ शुरू में ही, आप इससे भी ओपन कर सकते हैं इसको। यहाँ पर राइट क्लिक कीजिए, ओपन कॉन्फ़िग फाइल, यहाँ पर क्लिक करेंगे आपको वहीं पर डायरेक्टली ये लेके जाएगा। तो इस फोल्डर को, ये जो हार्ड नाम का फोल्डर है कॉन्फ़िग डॉट कॉन्फ़िग के अंदर, इसको डिलीट करना है अनइंस्टॉल करने के बाद, ये मस्ट है। कभी कभी क्या होता है कि ये जो हार्ड फोल्डर डायरेक्टरी मैंने आपको दिखा वो डिलीट नहीं होता, तो उसके लिए आपको चेक करना पड़ेगा टास्क मैनेजर की कौन सा सर्विस इसका रन हो रहा है। मोस्टली क्या होता है, हार्ड हेल्पर जो होता है वह रन करता रहा करता रहता है बैकग्राउंड में, तो उसको सर्च कर लीजिएगा यहाँ से हार्ड हेल्पर, देखिए ये वाला, तो आपको इसको टास्क को किल करना पड़ेगा, इन टास्क करना पड़ेगा, उसके बाद आपको फोल्डर डिलीट होगा, ये भी ध्यान में रखना है। तो दोस्तों यही है laravel herd, और इससे ज़्यादा कुछ इसमें है नहीं। ये हमारे laravel डेवलपमेंट का सेटअप करता है और प्रोजेक्ट क्रिएट करना भी हमारे लिए आसान बना देता है। अगर आप ये यूज़ करना चाहते हैं तो कर सकते हैं laravel project के लिए, अदरवाइज आप यूज़ कर सकते हैं एक्स एम पी पी जो नॉर्मली हम लोग सभी लोग करते हैं, वह आप वह भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो जैसे मर्जी वैसे यूज़ कर लीजिए, जो मर्जी वह यूज़ कर लीजिए, अल्टीमेटली laravel का कोड ही आपको लिखना है। तो सबसे इंपॉर्टेंट काम मेरे चैनल में आना है और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलना। सब्सक्राइब करना है, साथ में laravel का प्लेलिस्ट, प्लेलिस्ट वाले टैब में क्लिक करके और यहाँ से laravel की प्लेलिस्ट मिल जाएगी, इस प्लेलिस्ट को जरूर फॉलो करना है, जिससे आप laravel के बारे में सारी चीज़ें laravel 11 का कोर्स पूरा फॉलो कर सकें और इसको सीख सकें कि laravel 11 में क्या क्या चीज़ें नई नई हैं और जो पुरानी चीज़ें हैं वह भी जो हम लोग एक वेब एप्लीकेशन बनाने के लिए यूज़ करते हैं वह सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। और साथ ही साथ दोस्तों सारे वीडियोज़ को शेयर करना है सोशल मीडिया पे, जिससे कि हम लोग जल्दी से एक मिलियन तक पहुँच सकें। इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।